और ये है स्टेट म्यूजियम एकमात मागांदी का टर्खायां आर्टिफेक्ट शीवा पार्वती इनली में पहुंच गयू बुद्धा के पार्वादी लॉंग टाइम नोसी क्योंकि बहुत दिनों से कोई व्लॉग नि बनाया और आज स्पेशल व्लॉग गिले निकाला है तो आज स्पेशल व्लॉग बनाऊंगी आज और हम कहीं जा रहे हैं वह आप टाइटल में देख चुक्यों होगे मेभी उससे रिलेटेट कुछ टाइटल होगा तो आज स्पेशल में किसी नहीं जगह पर जा रही हूँ जहा हमें खुद भी पहले कभी नहीं गी हूँ और ह तो यह भी काफी टाइम बाद मेरे व्लॉग में आ रही है और यहां पर गाडिया बहुत चल रही है अवाज आ रही होगी क्योंकि जल्द ही हमारा माइक आने वाला है उसके बाद हम फराटेदार बोलेगे तो आज को लाव की जिंदगी में क्या कुछ खास चल रहा है हमें आज बताए मारी तो लग पड़ी है क्योंकि तो इसकी तो लग चुकी है अच्छे से बहुत टाइम से व्लॉग नी बनाया क्यों नी बनाया कोई excuse नहीं है मैं बहुत आल्सी होगी थी में को व्लॉग नाने का मननी की editing करने का तो बिल्कुल मन नी किया तो ना मैने योज नहीं है, यह सच्चाई है, मैं नहीं कही यह रहूं है हम बता दे थे हम कहां जा रहे है? हम जा रहे है, श्टेट मूजिुम का हम एन्य K Self USA पे पट्रीश चरीछ है तो यह में लेके जारी है, इसी के वरोजिय है, सकी सांसे तो फूलता है रूप चाही होँ कोई निया यह भी रास्ताय हम लोग कल आयां कि हमें सब रस्ता रास्ते पताने चाहिए ले पीटरोफ जाएंगे वहां से स्टेट मुजिम जाएंगे नाचने वाला मोर यहां पे दा अंदर यह पहुंच्छे पीटरोफ आफ यह ए बड़ा होटल है तो का बहागरी आगया ग यह है पीडर होफ और इसकी स्टोरी यह है यह कोट था ना गांधी जी की जो हतियार था ना ना थुराम गोड से उसकी सुनवाई पहले यही थी आजगल का मौसम ना बेस्ट मौसम है शिम्ला को विजिट करनेगा क्योंकि आजगल ना थंड है जादा ना गर्मी है और ना ही अबर साथ है तो बहुत अच्छा है मौसम है जाए तो आज कल आप लोग आ सकते हो शिम्ला घूमने बहुत मज़े कर सकते हो गरम कपड़े लेट यहां सूबह शाम तो गाफी ठंड है और यह बात कर रही थी मैं यह आप है बुद्दा यह दिख रहे हैं यहां से शिम्ला यहां से नहीं हमारे पास हम बहुत करीब है यह दिख यहां यहां से यहां से इधर को जाना है राज्या संग्रालिया 50 मिटर सिरफ क्यों गल्त गल्त इंफॉर्मेशन लिखेंगे क्या ही माचल वाले तरक लग रहा है अरे अगी किछ है यहां से नहीं चास मेंटरी होगा यहां सर्क चास मेंटरी लग रहा है मैं यह चाड़े के उपर को शायद सनाती ठीग रहे तो दुरदर्शन वालों का गैस्ट हाउस भी यह यह आप है यह आजा चड़ाई दिखारी पंचने वाले हैं तो अभी अभी आ कि फिर जाएंगे अंतर पहुंचे करें और यह गेट है लेकिन एक तावर देख पर अंच एक घय क Jeżeli है पूं जिए हैं स्टेट मिजीयम है महलें टीकेट करिया और 50 पर फजुपीर में और फोटोस ऐसे भी ले सकते हो अगर अंदर फोटोस लेने होगा है वीडियोग्रफिक करने होगी तो सौर प्यालग से चार्ज़ दो कि मैंने ही देने वाले हुआ होजा है का उडिशा से लेकिया है शीवा पारवती की यह पते निक बहुत पुरानी पुरानी 11th century कि ए कि स्टैच्यों जो सौथ इंडिया से लाई होई है जो अंदर है न यह उपर वाली सारी लकडी किया यह शायद किसी मैटल किया यह वाली कि इसको देखो हाथी आई बैक्स ब्लू शीप वाइल्ड याक यहां पी गए हम यह रिता का मंदिर है यह बहना अनी में ना तो खुश जो होगी तो यह स्टान टू लहें यह आई है यह नहीं देपत अ कि मोरे होते है रहां टमाया बेकी लाई यहां वाई एसा हो जाता चरका चलाते हैं गया से मिन्ग्स को यहां से चलाते होंगे अलग-अलग कल्चर है ब्राइड्स ओफ इंडिया यहां ट्राइब लोग नादा एं ट्राइड आफ नादा ट्राइड ऑफ भील यह है संथाल यह हमारी प्रेजिडेंट दॉप्ती मुर्मुजी के ट विंटेज कैमरा फिर ऐसा होदा था फिर ऐसा फिर ऐसा अब हिमाचल की ब्राइड्स अलग-अलग यह यह भी एक हो नई नवली ब्राइड बनने वाली है मुजियम गोमते गोमते हम अब वाशे रूम हागे हैं और मुजियम अलमस्ट गोम लिया ऐसा है कि यह रामपूर से लाया गया शिमलागो दतनागर से शिव पारवति यह शिव जी है यह पारवति हैं बाग की पदाने कहां से होंगे अब हम आगे हैं मुजियम से बाहर हमने टाइम भी नोटिस ने किया कि कौन से टाइम भी हम अंदर यह तो इसमें देख तो टिकेट में से टाइमिंग है क्या थर्टेन फिफ्टी से अवना था एक सतुन जा अभी कि ने बजड़े टाइम सवा तीन एक स्टुन जा मतलब अंदर से आगे देखके सारे सब कुछ देख लिया सब कुछ मतलब जितने भी अंदर चीदे थी वीडियो में थोड़ी बहुत तो पास रहने लेने का पता नियुक्त लोगों कि मुझे लेना है क्यूंकि बहुत लोगों की फोटो मैं देखे थे कि यहां पर फोटो जी ऑनकभी आई नहीं थी जगा पर पहली बार आई हूँ तो अब मैं भुट सारे फोटो लोंगी यहां पर तो उसके बाद मिलते हैं हम लोग आ गया है गार्डन की और और यह है यहां से विव यार यह पेड़ी अच्छा है ना बहुत अच्छा लग रहा है हम बैठेंगे इस वाले बेंच पर यह है पूरा स्टेट म्यूजियम यह पूरा है अंदर बहुत घोच पोच है मिला इदर उदर जाना पड़ता है औ अब जारे हम आगे थोड़ा और पता नहीं क्या है यहां पर यह चीज है क्या ही दिखतो होगा यहां से जाकडी में भी आसा हुआ मैल बोलती इसको पर यहां से जंगल दिख रहा है बाकी कुछ भीन दिख रहा सामने उनिवस्टी दिख रही है वह पेड़ के बीच में दि कि वान टू तो त्री स्टार्ट और अंदर ना बहुत सारी पुरानी चीज थी जैसे कल्चर से रिलेटेड थी हिमाचल के कल्चर को बहुत अच्छे से दिखाया है कि हमारे पोशाक के कैसी थी और कहां अलग-अलग ट्राइब कौन सी है और अलग-अलग डिस्टिक की हर ए अलग पार्ट से लेकर आये हैं और वो यहां पर रखी है और यहां पर म्यूजियम जो होता है ना सच मैं हिमाचल का स्टेड म्यूजियम तो ओविसली कि यहां बहुत कुछ देखने को आप लोग भी यहां आना चाहते है तो आसकते और आपको बहुत पसंद आएगी यहां पज़रख्यूए चीज़े हैं तो हम देख सकते हैं कि हमारा कल्चर किस तरह से हैं और किस तरह से मपनी लेगी सी को आगे कंटीनिव कर सकते हैं वहां पर इतने अलग अलग टाइब के सिक्खे थे ना मतलब मौरियन काल से लेकर तो उस टैन से और जैन की मूर्तियां अब पर इस यह जगह काफी बीस पूल है अब हां सच में ऐसे एकांथ सी जगह जादा शिम लगी बीड बढ़ा के दूर मुझे सच मैं बोलू तो मैंने काफी नज्जॉए कि अस जगह को अंदर चीज़े हैं मतलब ऐसे चीज़े हैं जो हमने कभी देखी नहीं है लाइफ अब बहुत लोग यहां पर याक के एक बार वे जग इसमें वह दो यहां पर आगे पीडर ओफ फिर से दो चार फोटो यहां पर भी ले लिए अब चले वापीस अब भूग लग दिया बहुत अब कुछ खाने जाएंगे तरह में मतलती हूं एड़ांस टडी के साथ में यह अब टेस्टी प्रांठे बनते हैं तो भूग लग दी थी तो में यह आगे चाय प्रांठा खाएंगे प्रांठी कहा रहे हम शाम को पांच मिचे अब भी खा लेते हैं फेट फूल ओना चीए खाए आप कुछ भी क्या मैटर करता है तो अभी प्रांठे खाएंगे उसके ब तो रिदा चलीगी यह वापिस और मैं भी जा रही हूँ अपने रूम ताम के 6 बच गे और मैं रूम पहुंचकी अब बस थोड़ा रेस्ट करूंगी यह मेरी कडी बन रही है अलू अलू भी है इसमें तो अभी हम डिनर करने लगे और अभी मैंने बताया था अलू अलु कडी है चाओ ले घी है तो अब दिनर के बाद मिलते है तो यह थाच का व्लोग आपको अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो वीडियो पो लाइक और शेयर करें चैनल वे नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके जरूर जाए थैंक्यो समाच पॉच बीपाशाशाशाश